जय स्रीराम दोस्तों, दोस्तों आज अम बात करेंगे बालक दुरूव कैसे बना दुरूव तारा स्वेम भूमनू और सत्रुपा के दो पुत्तर थे प्रियवत और उदानपात उदानपात की सुनिती और सुरूची नामक दो पत्रिया थी राजा उदानपात को सुनिती से दुरूव और सुरूची से उत्तम नामक दो पुत्तर उत्पन हुए यदपी सुनिती बड़ी रानी थी परन्तु उदानपात का प्रेम सुरूची के प्रती अधिक था एक बार सुनीती का पुत्र दुरूब अपने पिता की गोद में बैठा, खेल रहा था, इतने मिश्रूची महा आ पहुँची। दुरूब को उधानपात की गोद में खेलते देख उसका पारा सात्वे आसमान पर जा पहुँचा, सोतन के पुत्र को अपने पती की गोद में वह बरदास ने कर सकी, उसका मन इर्षा से जल उठा, उसने जपट कर बालक दुरूब को राजा की गोद से खीच लिया और अपन पुत्र उत्तम को उसकी गोद में बिठा दिया, तथा बालक दुरूब से बोली, अरे मूरक, राजा की गोद में वही बालक बैठ सकता है, जो मेरी कोख से उत्पन हुआ हो, तु मेरी कोख से उत्पन नहीं हुआ है, इसलिए तुझे इनकी गोद में या राज सियासन पर बैठने का कोई अधिकार नहीं है, पांच वर्ष के दुरूब को अपनी सोतेली मा के वैवार पर क्रोध आया, वै भागते हुए अपनी मा सुनिती के पास आये और सारी बात बताई, सुनिती बोली, बेटा, तेरी सोतेली माता सुरूची से अधिक प्रेम के कारण, तुमा बगवान की बक्ति करने के लिए पिता के घर को छोड़ कर चल पड़े, मार्ग में उनकी बेट देवारिशी नारद से हुई, देवारिशी ने बालक दुरूव को समझाया किन्तु दुरूव नहीं माना, नारद ने उसके दुर्ड संकल्प को देखते हुए दुरूव को म पस्तावा हो रहा था, देवारिशी नारद को महाँ पाकर उन्होंने उनका सतकार किया, देवारिशी ने राजा को ठाटस बदाया की बगवान उनके रक्सक हैं, बविश्य में वह अपने यस को संपूर्ण पिर्थवी पर फैलाएंगे, उनके प्रभाव से आपकी कीर्ती इस संसार में फैलेगी, नारद जी के इन सब्दों से राजा उदानपात को कुछ तसल्ली हुई, उदर बालक दुरू यमना के तट परजा पहुँचे, तथा देवारिशी नारद से मिले, मंतर से बगवान नारायन की तपश्या आरम कर दी, तपश्या करते हुए दुरू को अनेक परकार की समस्या आई, परंतु वे अपने संकल्प पर हडिंग रहे, उनका मनोबल विचलित नहीं हुआ, उनके तप का तेज तीनों लोकों में फैलने लगा, ओम नमो भगवते वासु देवाई की दवनी वेकुंट में भीगूंज उठी, तब भगवान नारायन भी योग निंद्रा से उठ बैठे, द्रू को इस अवस्ता में तप करते देख, नायन परशन हो गए, तथा उन्हें दर्शन देने के लिए परकट हुए, नायन बोले, हे राजगुमार, तुमारी समस्त इच्छाय पूर्ण होंगी, तुमारी भगति से परशन होकर, मैं तुम्हें वह लोग परदान कर रहा हूँ, जिसके चार और जोतिस चक्र गुमता है, तथा जिसके आधार पर सब ग्रे नक्सक्त्र गुमते हैं, प्रल्यकाल में भी जिसका कभी नास नहीं होता, सब तरिशी भी नक्सक्त्रों के साथ जिसकी परदिक्षिक्ता करते हैं, त स्मस्त प्रकार के सर्वत्तम ऐस्वरिय भोग पर अंत समय में तुम मेरे लोग को राप्त करोगे। बालक दुरूव को ऐसा वर्दान देकर नायन अपने लोग लोट गए। नायन के वर्दान सवरूप दुरूव समय पाकर दुरूव तारा बन गए। दोस्तों सुनातन धर्म से जुड़ी ऐसी और विरोचक जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जै स्री राम